मतलब की यह हमारा मत्वर रोड और यहां से हमारा जोग जॉट है वो मात की तीन कलो भीज़त के होगे वागत है आपका एक बाल फिस्ट अपने इश्राम प्रफर्टी है पेट चैनल सब इस प्लॉट के सफर को आगे बढ़ाते हुए आज हम एक नई साइड पे एक नए सफर पे अपने आए हुए है यहां पर सीचे मेरे लेफ हैं साइड पर देख रहे हैं यह सब्सक्राइब सेशन है और इसी के लड़ा हुआ इंडवेस्टेशन और बस इस्टेशन है आप इस प्लॉट है वह इसेट पीछ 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 प्लॉट के तरफ है यहां पर आपको क्नेक्टिविटी की बहुत ही बढ़ियां सुधा मिल जाती है जैसे कि अभी आपने पीछे देखा जहां पर में खड़ा था उसके पीछे ही मेट्रो इस्टेशन था वहीं पर बस अड़ा भी और रेलवे स्टेशन भी है जैसे कि आप दिल्ली के अनन बिहार में देखते हैं रेलवे स्टेशन बस अड़ा और मेट्रो इस्टेशन तीनों एकी जगे पर आपको मिल जाता है वैसे ही बल्लबगड़ में भी है और सामने जो आप यह देख रहे हैं यह बहुत बड़ इस तरह पर यह कंपनी भोती भव्व्वे कंपनी है और यहां से जो हमारा प्लॉट है इसी के बैक साइड में मात्र एक किलोमेटर पड़ता है यह सेक्टर 58 का पुलिस स्टेशन है और हमारा जो प्लॉट है वो भी सेक्टर 58 में ही पड़ता है और यहां से सारा का सारा जो कि सेक्टर 58 में जितनी भी आप देखने बड़ी बड़ी तो कमपनियां है इस सब के सब हमारे प्लॉट के बिल्कुल नियरबाई होने वाले हैं यह आप देखने लेफ्ट में फेक्टरी राइट में फेक्टरी और इसी के बगल में ही हमारा प्लॉट है और यहां पर जो की करना बनाती है आप देखने होंगे वगड़े कर डान होते हूं उस पर लिखा होता है यही और आज जो आपको मैं दिखा रहा हूं बहुत ही प्राइम लोकेशन पर हैं एक तरफ इंडेस्ट्रिल एरिया दूसे तरफ तरफ एसी के बीच में हमारा प्लॉट एकदम आता जा रहा है कि सेक्ट्र 58 ट्रांसपोर्ट नगर की और जा रहा है तो हमें सेक्ट्र 58 ट्रांसपोर्ट नगर की और जाना है और बल्लवगड़ से हमारी सउइड की दूरी मतरpi 3-3 km हैं और मथूरा रोट से मतर 1 1.5 km है यह जो आप आप देख रहे हैं यह पावर हाउस है इस पूरे एरिये में पूरे बल्लब गड़ में यहीं से इलेक्रिसिटी की सप्लाई दी जाती है इससे आप यह तो अंदाजा लगाई सकते हैं कि इस एरिये में पानी की बिजली की ट्रांस्पोर्ट की कोई दिक्कत नहीं होने वाली ह और जो सामने आप त्रक निकलते हो देख रहे हैं वहां से मत्रा रोड मात्र 500 मीटर की दूरी पर है वो तो मैं आपको आज पास का छेतर दिखा रहा था इसलिए उदर से मैं घुमा के लिए क्या आया आप चाहें तो सीधा ऐसे आ सकते हैं जो कि आपको बहुत ही पास पड़ेगा इदर से हमारे साइड प्लाने के लिए दो रास्ते हैं जहां से आप आ सकते हैं यहां पर ट्रांस्पर्टेशन की इतनी अच्छी कनेक्टिविटी है कि आप बस से आ सकते हैं मैट्रो से आ सकते है भी यहई सकते हैं जैसे कि आप सामने देख रहे हैं उर्तु बढ़ाया मकान बने हैं आसपास में घर बने हुए हैं और हम अपने प्लोट पर पहुंचे नहीं ही वाले हैं और यह जो आप सामने इलक्रिसिटी का पॉल देख रहे हैं यहां से हमें अब में अब फोना है और ज टाटा 407 ट्रक यह सबती स्रिजम करती है यहां पर काफी लोग काम करते हैं जो आप यह मकान देख रहे हैं बना हुआ यह हमारा ही प्रोजेक्ट था जो कि हमने म किन्स साल पहले इसको इई और अपने प्रोजेक्ट को एक्सजAwdy क है तो यह हमारा फेस वन है और फेस टू जो है वो बिलकुल सामने है जो कि आप देख सकते हैं वो जो सामने आप देख रहे हैं वो हमारा फेस टू है तो साथियों हम आ गए हैं अपने साइड पर यह जो आप रोड देख रहे हैं यह 20 फिट का रोड है और जो अंदर के रोड है यह 18 फिट के हैं हमारे क्लाइंट ने प्लॉट लेकर यहां पर बॉंडरी भी करवा लिये हैं यहां पर आप मात्र 25 परसंट लेकर आप कबजा ले लें मकान बना लें और आप जैसा कि देख रहे हैं वहां पर पूरा बसावत है उसके बिल्कुल जस्ट बगल में हमारा यह प्लॉट पड़ता है तो साथियों मैं आपको यही कहूंगा कि इन फ्यूचर में आपके पास पैसे रहेगा इन फ्यूचर में लोग रहेंगे ले आज पास में काफी सारे मकान बने हुए हैं और उस मकान में काफी सारे लोग रह रहे हैं मतलब आप चाहें तो यहां पर आज से ही बना कर रह सकते हैं क्योंकि यहां पर किसी भी चीज़ की आपको दिक्कत नहीं होने वाली बगल में ही आपको मार्केट मिल जाएगा फीट 18 फीट के यहां पर आपको रोड मिल जाएंगे इस सुसाइटी के लिए हमने इंडिपेंडेंडेंट समर्शिवल की विरस्था कर रखी है इलेक्ट्रिसिटी के लिए ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं जिसके कारण आपको इलेक्ट्रिसिटी से संबंदित कभी भी कोई दिक्कत और परेशानी नहीं होने वाली तो कुल मिलाकर कहा जाए तो यह दिनली NCR का सबसे बहतरीन साइड है जहां पर आपको सभी चीजें बहुत ही पास में और बहुत ही इसली अवेलबल हो जाएंगे तो अब हम यहां पर प्लोट के रेट की बात करें तो आपको यहां दो साल अर्थात 24 महीनों के किस्तों पर आपको यहां पर प्लोट अवेलबल हो जाएंगे और यहां पर आपको 40 गज, 50 गज, 60 गज, 80 गज, 100 गज, 120 गज, 1,500 गज, 200 गज, 500 गज तक के प्लोट के साइज अवेलबल हो जाएंगे तो साथियों ऐसे ही मैं आपके लिए दिये गए नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं धन्यवाद